नमस्ते दोस्तों, आज हम टेस्टी sitafal basudi बनाने जा रहे हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए सीताफल को कैसे डीसीड करना है इसकी मैं बहुत ही बढ़िया ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सीताफल को हम ओपन कर लेते हैं, फिर जो इसका Pulp है वो हम रस्सी चॉपर में डाल देते हैं। सीताफल सभी को पसंद तो बहुत होते हैं, लेकिन इसमें से बीज को अलग करना एक बहुत ही बड़ा टास्क है दोस्तों। तो उसी की ट्रिक मैं लेकर आई हूँ, जिससे आप ये बहुत ही आसानी से कर पाएंगे और इसकी सारी सीड्स अलग हो जाएंगी। तो चलिए ढक्कन लगा लेते हैं और हमारे रस्सी चॉपर का कमाल देखते हैं। आबरा का डाबरा गिली गिली छू और सी द मैजिक है ना, हमारे सारे बीज अलग हो चुके हैं और अच्छा सा Pulp भी रेडी है। सिर्फ अब बीज निकालने की मेहनत आपको करनी पड़ेगी। और इस रेडी Pulp से हम बनाते हैं हमारी बढ़िया सी बासुंदी। आधा लीटर फुल फैट milk ले लेना है और हम इसे अच्छे से उबलने के लिए रख देंगे। इसमें एक बार उबाल आ जाए उसके बाद हम डाल देंगे दो टेबलस्पून जितनी चीनी। चीनी की मात्रा मैंने यहाँ पर कम रखी है दोस्तों, क्योंकि मैं इसमें Milkmaid डालने वाली हूँ। अगर आपके पास Milkmaid नहीं है तो आप चीनी की मात्रा बढ़ा लीजिएगा। दो टेबलस्पून की जगह आप इसमें वन फोर्थ कप जितनी चीनी ऐड कर लीजिएगा। इसे हम अच्छे से उबलने देते हैं जब तक कि इसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी दबाना ना भूलना, ताकि मेरी नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब हम डाल देते हैं Milkmaid और फिर इसे अच्छे से मिला लेते हैं। एक चौथाई कप जितना Milkmaid हम इसमें ऐड कर लेंगे। Milkmaid डालने से एक बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है दोस्तों, और इसका जो टेक्सचर है वो भी बहुत ही बढ़िया और क्रीमी लगता है। अगर Milkmaid नहीं डाल रहे हैं तो आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा उबाल लीजिएगा और फिर सेम टेस्ट और टेक्सचर आपको मिलेगा। हमारा दूध उबल कर तैयार है तो मैंने गैस की फ्लेम से इसको नीचे उतार लिया है। हम इसमें sitafal का Pulp अभी नहीं डालेंगे, इसे हमें ल्यूकवार्म होने तक ठंडा कर लेना है। बहुत ज़्यादा गर्म में हम sitafal का Pulp नहीं डालेंगे, नहीं तो कभी-कभार दूध फट भी सकता है। अब तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं और दूध काफ़ी हद तक ठंडा हो चुका है। जब मैं मेरी उंगली इसमें डाल रही हूँ तो वो बेरेबल है, इसका मतलब है कि ये परफेक्ट है दोस्तों। तो ये चीज़ का आपको ख़ास ध्यान रखना है कि गर्म दूध में हमें sitafal का Pulp ऐड नहीं करना है।
अब जो सीताफल का Pulp है वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं और फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। कुछ देर इसे हम बाहर रखेंगे और फिर हम इसे रेफ्रिजरेटर में दो से तीन घंटे के लिए चिल होने के लिए रख देंगे। मुझे चिल सीताफल बासुंदी बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आपको गर्म पसंद है तो आप तुरंत ही खा सकते हैं दोस्तों। तो है ना ये बहुत ही इजी पीजी रेसिपी। तो इस सीताफल की सीज़न में आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिएगा और मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये जो मेरी सीताफल से सीड निकालने वाली आइडिया थी वो कैसी लगी। वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलेंगे दोबारा नई और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.